नमस्कार दोस्तों SK House Plans में आप सभी का स्वागत है। आज हमने आप सभी के लिए 23 फीट बाई 30 फीट का स्मॉल house plan design किया है। आप सभी को ये हमारा बनाया हुआ house plan पसंद आएगा। आप सभी वीडियो लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ शेयर करें और जो मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं चैनल सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन का बटन दबाएँ, जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आइए प्लान देखते हैं। ये हमने ग्राउंड फ्लोर प्लान तैयार किया है। इधर प्लॉट का साइज 23 फीट वाइड है, दूसरी साइड 30 फीट है। यहाँ पर हमने मेन गेट डिजाइन किया है। मेन गेट 7 फीट वाइड है और यहाँ से हमने फर्स्ट फ्लोर पर जाने के लिए स्टेयर केस डिजाइन किया है। इसमें 3 फीट वाइड स्टेयर्स हैं ये फर्स्ट फ्लोर पर जाने के लिए। लेफ्ट साइड में ये हमने किचन डिजाइन किया है। ये है 10 फीट 3 इंच बाई 7 फीट 10.5 इंच। इसमें 10 फीट 3 इंच ये साइड और 10 फीट 5 इंच ये साइड है। किचन के वेंटिलेशन के लिए इधर हमने रोड साइड में विंडो डिजाइन की है, जिससे किचन का सारा धुआं वगैरह बाहर निकल सके। और एक ही किचन के सामान के लिए एक स्टोर डिजाइन किया है 4 फीट 6 इंच बाई ये 2 फीट 6 इंच का। यहाँ पर ही हमारा लिविंग एरिया रहेगा 9 फीट 9 इंच बाई 7 फीट 10.5 इंच का। इसमें 9 फीट 9 इंच यहाँ से यहाँ तक ये साइड और 10 फीट पॉइंट फाइव इंच ये साइड। यहाँ पर कॉमन टॉयलेट डिजाइन किया है, ये है 6 फीट बाई 5 फीट का। इसमें 6 फीट ये साइड है और 5 फीट ये साइड है। पीछे की साइड में हमने ये दो बेडरूम डिजाइन किए हैं। ये हमारा मास्टर बेडरूम रहेगा 10 फीट 3 इंच बाई 10 फीट का। इसमें 10 फीट 3 इंच यहाँ से यहाँ तक ये साइड और 10 फीट ये साइड है। इससे अटैच टॉयलेट है ये 4 फीट 6 इंच बाई 5 फीट का। यहाँ पर ये हमने कवर डिजाइन की है और यहाँ एक ओटीएस दिया है इस रूम के वेंटिलेशन के लिए और ये सेकंड बेडरूम है इसके भी वेंटिलेशन के लिए। सेकेंडरी बेडरूम है, इसका साइज है 10 फीट 10.5 इंच बाई 10 फीट का। यहाँ पर इसमें ये हमने कवर डिजाइन की है और इस रूम के वेंटिलेशन के लिए यहाँ पर ये विंडो डिजाइन की है। तो दोस्तों आप सभी को ये हमारा बनाया हुआ house plan पसंद आएगा। आप सभी वीडियो लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आप सभी कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी और किस तरह के प्लान आप चाहते हैं। आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।